Hello and welcome to RP study points. नमस्कार दोस्तों, मैं रविंद्र पवार आपका RP Study Point में स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के इस वीडियो में आरआरसी ग्रुप डी का जो फर्स्ट फेज का एग्जाम हुआ उसका सबसे सटीक कट ऑफ बताऊंगा दोस्तों। दोस्तों मैं जो कट ऑफ बताऊंगा वो तीन बिंदुओं का आधार मान करके बताऊंगा। दोस्तों सबसे पहले लो अटेंडेंस, दूसरा परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन और तीसरा डिफिकल्टी लेवल। जो पेपर का डिफिकल्टी लेवल है इसी को आधार मानकर मैं जो फर्स्ट फेज में एग्जाम हुआ था तीन जोन का, उनका सबसे सटीक कट ऑफ बताऊंगा दोस्तों। दोस्तों जो एग्जाम हुआ ये काफ़ी दिनों के बाद हुआ। काफ़ी दिनों के बाद होने से कुछ स्टूडेंट तो भूल ही गए थे कि उन्होंने फॉर्म भरा था, जिसके चलते काफ़ी कम स्टूडेंट पेपर देने पहुंच रहे। दोस्तों अगर हम डिफिकल्टी लेवल की बात करें तो पेपर का जो डिफिकल्टी लेवल काफ़ी अधिक है। लोग, लोगों के जो मैक्सिमम अटेंड है क्वेश्चन ये साठ से सत्तर के बीच में हो रहा है। कुछ स्टूडेंट ने अस्सी भी किए है अटेंड, कुछ नब्बे भी किए दोस्तों, पर जो नब्बे किए जो अस्सी किसने किए इनमें से पूरे सही नहीं लग सकते। और मैक्सिमम जो स्टूडेंट के अटेंड है ये पचास से साठ के बीच में हो रहा है। दोस्तों जो पेपर का डिफिकल्टी लेवल है ये काफ़ी अधिक रखा है इन्होंने, और जो पेपर का डिफिकल्टी लेवल हर शिफ्ट में समान बनाए हुए हैं दोस्तों। तो इसी को आधार मान करके मैं आपको सबसे सटीक कट ऑफ बताऊंगा जो आरआरसी ग्रुप डी का जो फर्स्ट फेज का एग्जाम हुआ था उसमें। दोस्तों कट ऑफ बताने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल RP Study Point को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाइए, जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन प्राप्त होते रहे। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक भी जरूर करें। आइए दोस्तों स्टार्ट करते हैं कट ऑफ से। दोस्तों जो पहला जोन है हमारा यह है आरआरसी हाजीपुर। जो पहला जोन है आरआरसी हाजीपुर। दोस्तों यहाँ पे अगर हम बात करें कि वैकेंसी, एक वैकेंसी यहाँ थी पैंतीस सौ तिरसठ। दोस्तों अगर हम पीटी की बात करें तो एक पोस्ट के लिए तीन गुना को लेंगे तो दोस्तों यहाँ पैंतीस सौ तिरसठ का अगर तीन गुना करेंगे तो दस हज़ार छः सौ उनब्बे कुल पोस्ट है यहाँ पर। दोस्तों अगर इस जोन बात करें, अगर यूआर के मार्क तिरसठ से पैंसठ के बीच में आ रहे हैं तो दोस्तों आप फिजिकल की तैयारी अभी से चालू कर दीजिए दोस्तों, क्योंकि रिजल्ट आने के बाद में फिजिकल के लिए ज़्यादा टाइम नहीं मिलेगा और टाइम नहीं मिलेगा तो दोस्तों स्टूडेंट हम फेल हो जाते हैं। इसके बाद जो अगर हम बात करें ओबीसी, ओबीसी के अगर साठ से बासठ के बीच में रा मार्क आ रहे हैं तो आप तैयारी चालू कर दीजिए। दोस्तों जो पिछले बार का जो एग्जाम हुआ उसमें कुछ स्टूडेंट के तीस, कुछ के बीस, कुछ के पच्चीस अंक तक बढ़ जाते थे। दोस्तों इस बार परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन है तो नॉर्मलाइजेशन में ही कम अंक बढ़ेंगे, इसी कारण जो कट ऑफ है दोस्तों काफ़ी लो जाएगा। इसके बाद हम अगर बात करें एससी के, एससी के अगर तिरपन से पचपन के बीच में है तो आप फिजिकल की तैयारी चालू कर दीजिए अभी से। एसटी की अगर बात करें अड़तालीस से बावन के बीच में है तो आप तैयारी चालू कर दीजिए। ई डब्ल्यू एस का जाएगा दोस्तों 59 से 61 के बीच में कट ऑफ, ये आरआरसी हाजीपुर का है। इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट जोन। इसके बाद है जो RRC Mumbai, western railway Mumbai, west पश्चिम रेलवे मुंबई। दोस्तों अगर हम वैकेंसी की बात करें तो दस हज़ार सात सौ चौंतीस वैकेंसी है। अगर हम पीटी की बात करें तो पीटी के लिए तीन गुना, इसमें अगर तीन का गुना करेंगे बत्तीस हज़ार दो सौ दो के लिए पीटी के लिए बुलाया जाएगा कैंडिडेट को। अगर हम बात करें यहाँ यूआर की, दोस्तों यहाँ ज़्यादा पोस्ट होने के कारण यहाँ कट ऑफ काफ़ी कम जाएगा, छप्पन से साठ के बीच में जाएगा यहाँ पे यूआर का। अगर हम ओबीसी की बात करें तो ओबीसी के जाएगा चौवन से अट्ठावन के बीच में। अगर हम एससी की बात करें, एससी का जाएगा बावन से तिरपन के बीच में रहने की उम्मीद है। दोस्तों इससे आप प्लस दो अगर कम या अधिक है तो भी आप तैयारी चालू कर दीजिए। इसके बाद में अगर हम एसटी की बात करें चौवालीस से अड़तालीस के बीच में है तो आप तैयारी करना चालू कर दीजिए। ई डब्ल्यू एस तिरपन से अगर छप्पन के बीच में है तो आप तैयारी चालू कर दीजिए पीईटी की अभी से ही। इसके बाद जो नेक्स्ट जोन है ये है आरआरसी सिकंदराबाद। दोस्तों यहाँ वैकेंसी है नौ हज़ार तीन सौ अट्ठाईस वैकेंसी है। दोस्तों अगर पीटी के लिए बात करें तो सत्ताईस हज़ार नौ सौ चौरासी लोगों को पीटी के लिए बुलाया जाएगा फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट के लिए। दोस्तों अगर हम यहाँ यूआर के कट ऑफ की बात करें तो चौवन से अट्ठावन के बीच में रहने की संभावना है, इसमें प्लस दो कम या अधिक हो सकता है। ओबीसी की बात करें तिरपन से छप्पन के बीच में रहेगा ओबीसी का। इसके बाद में एससी का, एससी का पचास से तिरपन के बीच में रहने की संभावना है। इसके बाद एसटी का अड़तालीस से बावन के बीच में रहेगा। ईडब्ल्यूएस पचास से पचपन के बीच में है तो उनका पीईटी के लिए उनका बुलाया जा सकता है दोस्तों इस जोन में। दोस्तों अगर हम बात करें कि फाइनल, जो फाइनल रिजल्ट है, फाइनल रिजल्ट कितना जाएगा, तो दोस्तों जो फाइनल रिजल्ट है इसमें तो पीईटी के लिए तीन गुना बुलाया, कुछ लोग इसमें से पीईटी में फेल हो जाएंगे। अगर दोस्तों फाइनल की बात करें तो प्लस चार अंक इससे अधिक मान करके चले तो जो फाइनल का कट ऑफ जाएगा दोस्तों प्लस चार अंक इससे अधिक जाएगा, चार या पाँच अंक, कुछ कुछ जोन में छः अंक भी अधिक चले जाएगा, इतना ही रहेगा दोस्तों फाइनल कट ऑफ। तो दोस्तों मैंने आपको सबसे सटीक कट ऑफ बताया, पूरा विश्लेषण के आधार पर बताया, सबसे सटीक आंकड़े के आधार पर बताया। तो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल RpStudyPoint को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाइए, जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन प्राप्त होते रहे। तो दोस्तों दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करो, अपने दोस्तों में शेयर करें। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। Thanks for watching this video.